जैसे जैसे रात आगे की तरफ बढ़ेगी तो ओस के आने की है उमीद परिस्थितियां थोड़ा सा बदलेंगी एक दम मुर्दल है ये पेच फ्लाट एज रोड अगर आप टॉस जीते तो आँखे मूल के कीजिए बैट हेद्स चुना है कप्तान ने और इट्स टेल्स दर्शोको का जमावड़ा देखकर ऐसा लगता है कि आधा शहर आज इस मैदान में ही है नई गेंद आज पूछेगी कुछ कठिन सवाल लेकिन इन सवालों का जवाब चाहिए सलामी जोड़ी ऐस कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर अधिक्तम खिलाडी सरकल में है पाव प्ले का समय है तो फिर बल्ले बाजों को एक्सेलरेटर पे दवाना होगा पाओ अनसाइट की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरेट हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रनिंग बिट्वीन दविकेट्स दो-दो हाथ करने की मंच्छा से आए है मैदान पर दुक्य के साथ किया है आरम बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोरा बल्ले बाजोंने डिरेक्ट हिट जरूर है लेकिन बल्ले बाज सुरक्षित नॉट आउट हलक असा शफल किया और गेंट को लेक्स साइट पर भेजा चीते को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बाज दो-दो हाथ करने की मंच्छा से आए है मैदान पर दुक्य के साथ किया है आरम ये आउट करार दिया है अमपायर ने लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे और अब ये चुनोती दे रहे हैं अमपायर के डिसीजन को अमपायर को अपना डिसीजन बदलना होगा बेटर सेव दैन सॉरी बल्ले बाज जोखिम आएगा नहीं डॉट बॉल इसे आप स्लॉग स्वीट भी कह सकते हैं क्योंकि डीव मिट्विकेट के बैट्समन की गल्ती फील्डर की मस्ती मिल गया एक और विकेट और इस सिनिंग की पहली विकेट गेंड बाज के नाम तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता प्रीज पर आए है नए बल्ले बाज उमीद यही है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे फील्डर की अच्छी एफट और बड़िया थ्रो भी ओवर की आखरी गेंड पर बटोर लिये हैं दोरा बोलिंग कप्तान ने यह डिसाइड किया है कि अब आकमन होगा मीडियम पेसर्स के दुआरा बोलिंग चेंज का है समय वैसे तो इनके नाम के आगे मीडियम पेसर लिखा है थोड़ा नाजुक हातों से खेला ओन साइड की दिशा में और कितना आसान बना देते हैं यह बैटिंग को फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो इस टीम की दिल और धड़कन है ये इकठे मिलकर बहुत काम किये इन्होंने एक और अच्छी साजेदारी पूरी तरह से छका दिया है बल्ले बास को बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंदबास की पचास रन की साजेदारी दो बल्ले बाजों के बीच में वेल प्लेड ओन सैट की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरे फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर मैसिव हिट जबरदस्ट शॉट है ये जबरदस्ट हिट सूपर हिट फील्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थ्रो भी दोनों खिलाडियों की बीच में अच्छा ताल मेल अच्छी साजेदारी पनप रही है बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर लेक्स पिनर को थमाई गई है अब गेंद फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर फील्डर्स पे डाला दबाव एक को किया दो में तबदील बढ़ी गलती हो गई नो बाल याने की फ्री बी बल्ले बाजी की टीम को और क्रीस पे खड़े बल्ले बाज के लिए है अब ये फ्री हिट दर्श गोगो किया फील्डर में तबदील इस शॉट ने लूटी वहवाई फील्डर भी सिरफ पीछे मुड़ कर देखेंगे छे रन खाते में फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डंस टंस के ऊपर आतिशी बल्ले बाजी पचास तक पहुँच गए और अब आतिश बाजियों की है बारी फील्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थ्रो भी हलका सा शफल किया और गेंद को लेक्स साइड पे भेजा चीते को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्ले बाज बीटन बल्ले बाज बहुत खुश होंगे इस ओवर से स्कोरिंग रेट पे थोड़ी लगाम लगाना चाहते हैं मीडियम पेसर को बुलाया है गेंद बाजी पर थोड़ा सा हिले थोड़ा सा डूले और गेंद को लेक्स साइड की तरफ हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बड़िया रानिंग बेट्वीन दविकेट्स थोड़ा नाजुक हातों से खेला ओन साइड की दिशा में और कितना आसान बना देते हैं ये बैटिंग को बड़िया जज्ज्मेंट तेज रनिंग बड़िया रन भटोर आप बल्ले बाजों ने ब्रिलियंट कैज पकड़ लिया है मैज को जकड़ लिया है एक सेंसेशनल पारी की हुई इस प्रकार समापती नया खिलारी मैदान पर अब कोशिश करनी है इनकों की अंत तक जमे रहें और टीम को ले जाएं सेफटी तक रॉकिट की स्पीड से गई है गेंद ये फैंस तक पहले गियर से सीधा छटे गियर में छे बल्ले बाज सूपर कूल ये शॉट पैसवसूल छे रन और की समापती इस से बहतरीन अंदाज में संभव नहीं छे रन जोड दीजिए और इस गेंद के साथ हुआ समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं आप अपने आगास से नहीं अंजाम से पहचाने जाते हैं और वही कोशिश करेगा गेंद बास आखरी ओवर विकेट के साथ करना चाहेगा समाप स्क्वैल लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड विकेट शेतर में जबर्दस स्वीप पैट्समन के दुआरा फील्डर का बढ़िया थ्रो एक डंस टंस के उपर इसे कहते हैं संभल कर खेलना इन दो रंस के साथ संभाल रहे हैं अपनी टीम को इसे आप स्लॉग स्वीप भी कह सकते हैं क्योंकि डीम मिड्विकेट के रीजन में जड़ा है ये पावर्फुल शॉट क्लीन स्वीप है ये और क्लियर भी करेगा फील्ड को फील्डर और गेंद बास का अच्छा ताल मेल बढ़िया थ्रो अपने शॉट से निराश जरूर है क्योंकि पकड़ा गया है कैच बल्लेबाजी क्रम में खासी उठा पटक लोर और बल्लेबाज को टॉप और में भीजना बैटिंग ओर्डर को लंबा करना चाहते हैं ओओ फील्ड अपने आप से नाराज भी होंगे और निराश भी एक छोर पर विकेट के बाद विकेट गिरती जा रही है गेंद बासी जबर्दस्ट एक्सेलेंट इनिंग्स विशाल का एटोटल का करना है पीछा तो शुरुवात से ही करनी होगी ताबर तोड़ बल्लेबाजी आगाज अच्छा तो अंजाम कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर इस फील्ड प्लेस्मेंट को देख कर यह अंदाजा लगाना कठिन है कि अगला मूव क्या होने वाला है गेंद बास का अंडर्स्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात सटी गेंद डॉट गेंद बहुत आसान सा कैच डीप में ऐसा लगता है फ्री हून डिलिवरी दे कर गए है कैच बले बास रन बनाने में विफल गेंद बास सफल फील्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने रोचक फैसला कप्तान का लोर ओर्डर बल्ले बास को प्रमोशन दी है बैटिंग ओर्डर में चतुराई से की है गेंद बाजी बल्ले बास को रखा है खामोश एक और डॉट गेंद तीकी गेंद तेज गेंद बड़िया बाउंसर चतुराई भरा मिश्रन गेंद बास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी गेंद बलाव साइड चेंज की गेंद बास ने प्लान को एक्जीक्यूट कर पाएंगे सही से फिल्डर ने जान जोग दिये इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे चेंज आफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटेक में सबका बढ़िया प्रदेशन फील्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो ये निर्णे बल्लेबास के पक्ष में अमपायर ने नकार दिया पील को फील्डर की अच्छी एफट और बढ़िया थ्रो भी अच्छा शॉट अच्छी जज्जमेंट दो रन का इजाफा स्कोर बोर्ड में स्लैम कमाल का शॉट और क्या थी खूपसूरत ये डाइमिंग ये शॉट अगर मैंने लगाया होता तो मैं बहुत ही गौर्वानवित होता ये गेंद बल्ले बाज के सर को साथ ले जाती ऐसा प्रतीत हुआ अंपायर ने कड़ी दी है चेतावनी ग्रेट कैच क्या इतनी अद्वूद कैच पकड़ी जाएगी ऐसा सोचा नहीं था बल्ले बाज ने बढ़िया पकड़ा कैच समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ स्क्वेर लेक की तरफ खेलना चाहते थे लेकिन गेंद गई है मिड्विकेट शेतर में अंडर्स्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती पाप लेकी रिस्ट्रिक्शन हो चुकी है समाप तो फिर चौकों पर थोड़ी सी लगाम लगाई जा सकती है इसे कहते हैं बाउंसर्स का भी बिग डैडी थोड़ा सा स्मेल कीजे लेदर को सही ठिकाने पर गेंद बल्ले बास खामोश फिल्डर और गेंद बास का अच्छा ताल मेल बड़िया थ्रोग आज तो बहुत महनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फिल्डर देगा नहीं मिड्विकेट पे खड़े फिल्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव रन नहीं मिलेगा तिर्चे बल्ले से सीधा शॉट स्ट्रेट स्लॉग डाउन दे ग्राउंड रॉकेट आम है इस फिल्डर का और एक्यूरेट भी डिरेक्ट है अनसाइट की दिशा में फिल्क किया रन बटोर है बढ़िया जज़्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोर आप भल्ले बाजोने बून बून से गागर आप अपने आगाज से नहीं अंजाम से पहचाने जाते हैं और वही कोशिश करेगा गेंदबाज क्या कमाल का प्रदर्शन देखा हमने टीम ने मुकाबला भी जीता है और विपक्षी टीम को बिल्कुल किया है बेजुबाद ऐसा लगा एक समय की आसान सी जीत मिलेगी टीम को लेकिन कहते हैं न साफदानी हटी, दुरघटना घटी, मैच हार गए और साथ में दिल भी तूटे हैं इस टीम के कमाल की स्ट्राइकिंग देखी आज हमने इस बल्लेबाज के बल्ले से और इस में कोई शक नहीं